नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों आज का सेशन काफ़ी खास होने वाला है because आज के सेशन में मैं आपको एक ऐसे औषधीय गुणों वाले पौधों की जानकारी देने वाला हूं जो कि हर घर में मौजूद है, लमसम हर घर में मौजूद है। और यहाँ तक कि हम इसके बेनिफिट्स को भी जानते हैं बट हम इसको इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो कितनी दुख की बात है ना। तो हम इसको इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो हम आज के वीडियो के माध्यम से आपको एक बार फिर से रिमाइंड रिमाइंडर देना चाहते हैं कि आप उसे इस्तेमाल करें, क्योंकि ये जो पौधा है ये आपको बैक्टीरियल संक्रमण से बचाता है, यहाँ तक कि आपका इम्यून सिस्टम को इतना स्ट्रॉन्ग कर देता है कि आपको किसी भी तरह के बाह्य जो रोग हैं वो नहीं होने देगा। तो यदि हमको कोई बाह्य रोग नहीं होगा तो हम बहुत सारे जो रोग या डिजीज़ से हम ग्रसित होने वाले हैं या हो रहे हैं उनसे हमारा बचाव हो सकता है। तो ऐसे में दोस्तों आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि ये कौन सा पौधा है। तो आइए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो में आगे चलते हैं। इस पौधे के औषधीय गुणों को सबसे पहले हम जानेंगे कि इसके औषधीय गुण कौन-कौन से हैं। दोस्तों औषधीय दृष्टि से यदि हम बात करें तो तुलसी की पत्तियां जो हैं ज़्यादा गुणकारी मानी गई हैं। आप इसको सीधे पौधों से लेकर आप इसको खा सकते हो, उसको धो लीजिए, उसको खाइए। आपको हम बता दें कि तुलसी के पत्तियों में अनगिनत उनसे फ़ायदे होते हैं। उनको खाने से कफ हुआ, वात हुआ, ये दोस्त तो कम होता ही है। इसके अलावा पाचन शक्ति, भूख बढ़ाने में काफ़ी कारगर है और हमारे ब्लड को भी प्योरीफाई करने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा तुलसी की पत्तियों के अलावा तुलसी के बीज में भी अनगिनत चमत्कारिक फ़ायदे छिपे हुए हैं। आप इसके बीज का, इनकी पत्तियों को मिलाकर चूर्ण बना सकते हैं, उनके चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी के पत्ते का फ़ायदा जो है वो बुखार को तो कम करता ही है, दिल से जुड़ी हुई बीमारियां, पेट दर्द, मलेरिया और किसी भी तरह का बैक्टीरियल संक्रमण हो, इसमें काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों यहाँ तक कि मैं बता दूं तुलसी कई प्रकार की होती है और बता दें कि तुलसी के औषधीय गुणों में सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट्स होता है वो श्यामा तुलसी में पाया जाता है, रामा तुलसी की अपेक्षा। दोस्तों मैं बता दूं आपको कि दिमाग के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं तुलसी की पत्तियां। इसके अलावा सिर दर्द जो है, यदि आपको सिर दर्द हो रहा है उसमें भी तुलसी काफ़ी आपको कारगर होता है। यदि आपको लिक्विड फॉर्म में तुलसी है तो इसको लेकर आप इस अपने सिर पर लगा सकते हैं, काफ़ी आराम मिलता है। इसके अलावा सिर के जू हुए, लीक हुए, मतलब सिर में किसी भी तरह का कीड़ा पतंगा है, कोई भी चीज़ है, तो आप तुलसी के लिक्विड फॉर्म को यूज कीजिए, वो दूर हो जाता है। तुलसी साइनस में, पीनस रोग में काफ़ी लाभदायक होता है। कान का दर्द हो या सूजन हो उसमें काफ़ी आराम देता है। इसके अलावा ये दांत दर्द में भी आराम देता है। गले से जुड़ी हुई बीमारियों में ये काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है। खांसी यदि है तो आपको काफ़ी आराम मिलेगा। किसी भी तरह का जुकाम वगैरह हो गया है, सर्दी हो गया है, तो तुलसी का काढ़ा पीजिए या लिक्विड फॉर्म है तो उसको डायरेक्ट लीजिए गुनगुने पानी के साथ, तो काफ़ी आपको आराम मिलेगा। मैं दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पे कि बहुत सारी कंपनीज है जो कि तुलसी के लिक्विड फॉर्म को डेवलप की हुई हैं। उनके बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं तुलसी के, और ये सूखी खांसी में भी तुलसी काफ़ी आराम देता है। यहाँ तक कि पाचन शक्ति हुआ या पेट दर्द हुआ उसमें भी आराम होता है। अपच अपच जो होता है इसमें भी आराम होता है। यदि मूत्र में जलन हो रही है तो तुलसी का आप इस्तेमाल कीजिए, काफ़ी आपको आराम मिलेगा। पीलिया में भी ये लाभदायक है, पथरी में भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। तुलसी जो है चमत्कारिक गुणों से भरा हुआ है, इसीलिए हर घर में इसकी पूजा होती है, इसको देवतुल्य माना गया है तुलसी को। दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर तुलसी इतना फ़ायदेमंद है कि आपका ये बाह्य कोई भी रोग ही नहीं होने देगा आप यदि आप इसको डेली इस्तेमाल कर रहे हो, क्योंकि इससे इम्यूनिटी जो है आपका इम्यूनिटी सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। तुलसी का यदि आप इस्तेमाल कर रहे हो, आपको ऐसा नहीं सोचना है कि मैं एकदम हेल्दी हूँ, मैं स्वस्थ हूँ तो अब तुलसी का मुझे इस्तेमाल नहीं करना है। मैं कह रहा हूँ दोस्तों आपको, यदि आप स्वस्थ भी हैं तो भी आपको डेली रूटीन में तुलसी के पत्तों का तो इस्तेमाल ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए, आपको कोई भी बाह्य रोग हो, नहीं होगा। तो दोस्तों मलेरिया हो, टाइफाइड हो या किसी भी तरह का वायरल बुखार हो, दांत में दर्द हो या सिर में दर्द हो, सांसों में दुर्गंध आता हो, इन सब में तुलसी जो है काफ़ी फ़ायदेमंद है। यहाँ तक कि ये आपके चेहरे पे ये कांति लाने में भी काफ़ी उपयोगी है। चेहरे में चमक दमक भी बरकरार रहेगा यदि आप तुलसी का डेली इस्तेमाल करते हैं। तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि काफ़ी भागदौड़ की ज़िंदगी है हम लोग की, जिसके चलते हम अपने अगल-बगल जो भी ये औषधीय गुणों वाले पौधे हैं उनका हम इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। तो मैं आपको दोस्तों यहाँ पर तो ऐसे तो बहुत सारा मार्केट में कंपनी है, मैं यहाँ पर एक कंपनी सजेस्ट करूँगा, Asclepius Wellness प्राइवेट लिमिटेड। इस कंपनी में यदि आप तुलसी का इस्तेमाल करना चाहते हो और आपके पास नहीं है तुलसी, तो आप Panch tulsi इसका प्रोडक्ट है, आप उसको ऑर्डर कीजिए। और ये लिक्विड फॉर्म में है और आप इसको यदि लेने का हम तरीका बताएं तो गर्म गुनगुने पानी में आपको दो बूंद मात्र इसका इस्तेमाल करना है और आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि ये Panch tulsi सिर्फ नाम नहीं है, एक्चुअली ये पांच तरह की तुलसियों का अर्क है। पांच तरह की तुलसियों के अर्क से मिलाकर ये प्रोडक्ट बनाया गया है, AWPL का Panch tulsi. तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो के एंड में दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, और किसी भी तरह का यदि आप फीडबैक देना चाहते हो तो आप ज़रूर से ज़रूर कमेंट सेक्शन में फीडबैक दीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।